बहार्थी एकदम क्रिस्पी अने खावा मा एकदम सौफ्ट एवा बिहारी समोसा आपणे आजे बनावी शूँ तो ए माटे तमारे वीडियो ने स्किप करिया वगर जो आनो छे अने ए पहला जो चैनल ने सब्सक्राइब नथी करी तो चैनल ने सब्सक्राइब करी अने थारबाद में यहिए आदू औने मरची लिदेला छे आदू मरची ने बराबर रिते तेल नी अंदर आपडे सादली गलेवा ना जी त्यारबाद में यहार वर्याली लिदेली छे एक चमची धाना 20 ु पावडर एक चमची गरम मसालो एक चमची लाल मर्चु अने मिठो स्वाधनु सारलाई अने बराबर रीते तेलनी अंदर अपड़े मिक्स करी देवानुँछे मसालो बड़े नहीं एटला माटे थोड़ु पाणी एड करीशुँ पाणी आपणे तिमे दिमे एड करतो जवानुछे अने आरीते थोड़ु लिक्विड बनावानुछे ती आर पाणी अंदर खांड अने लिमूनो रस पन आड करी देशुँ तो आपणो मसाालो एकदम तैयार छे एंик न अंदर हवे आपणे बटेका आड करी देशु तो में यहां बोयल बटेका ने आरीते ना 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 पीसक करी ली देला छे बराबरी ते एड करी देवाना छे अने थोड़ा बटेकाने मेश करी देवाना छे अने केसनी फ्लेम आपने मीडियम अज राखी शू ज्यारे आपने मसाला एड करिया छे त्यारे एकदम स्लो फ्लेम पर अज मसाला एड करवाना छे हवे धाणा एड करी देशो औने गेसनी फ्लेम ने बंद करी देशो तो आपड़ू स्टफिंग एक दम तयार थाई गयो छे तो स्टफिंग ने साइट पर रखई दाई अने ठंडू थवा देवानू छे तो स्टफिंग थंडू थाई तयार बाद अज आपड़े एमने समोसा बनावाना छे जेना थी एक सरस्रीते बंचे तो त्या सुधी माँ आपड़े लोट बांदी लए तो ए माटे में या एक कप मेंदो ली देलो छे त्यार बाद एमनी अंदर बे चमची आपड़े रवो लेवानू छे तो रवो सा माटे लेवानू छे तो ए जानवा माटे वीडियो ने स्किप करिया वगर जोवानू छे त्यार बाद में थोड़ा अजमालाईली देला छे मिठुलाईले शुष्वाद नूसार अने तेल हवे आ बद्धी जवस्तुने बराबर रिते मिक्स करी देवानी छे तो आपड़ा समोसाने एकदम क्रेस्पी बनावा माटे आपड़े केटलू तेल लेवानू छे तो ए माटे आपड़े ज्यारे पन लोट ने आरीते मुठी नी अंदर वाली अने एकदम सरस्वीते बाइंडिंग आवी जाई एवु टैक्चर थाई तो एटलू तेल आपड़े एड करी शुँ तो हवे धीमे धीमे करी अने एमनो लोट बांधी लेवानू छे पाणे आपड़े थोड़ू थोड़ू ज एड करता जवानू छे लोट आपड़े एकदम धीलो पन नथी बांधवानू थोड़ो कड़क बांधवानू छे एकदम धीलो हसे तो आपड़ा समोसा एकदम क्रिस्पी नहीं बने तो आपड़ो लोट तया थाई गयो छे तो लगपक पांती 10 मिनिट माठे रेष्ट करवा माठे मुखी देगे आपड़ो लोट एक दम सारा स्रीते रेष्ट थाई गयो छे हवे एम ना आपड़े ना ना लुआ बनावी लेवाना छे तो आ रीते ना ना लुआ बनावी लेशू अने त्यार बाद आपड़े एम ने एक रोटली बनी लेवानी छे आपड़े नोर्मल ली ज़े रोटली बनी बनीए छे ए साइसू ने जह आपड़े बनी लेवानी छे पूरी तो त्यार बाद आपणे एने वच्चे थी कट करी लेवाना झी अने बेपाट करी लेवाना झी तो आरी ते चपपूनी मदत्ती जापणे बेपाट करी लेवाना झी अने एहम ने पेलला तो बनने पाटने आपणे जोयंट करी देईशो, जो डायरेक ना जोयंट थाई, तो तम्हें थोडुँ पानी लगावी ने पन जोयंट करी शको छो, तो आरी ते हातनी मदथी बराबर प्रेस करी देवानूँझे, जो बराबर प्रेस नहीं करीए तो जारे पण आपडे तली शू त्यारे आपड़ा समोसा छे एक खुली जाशे तो आरी ते कॉन टाइप नू आपड़े बनावी लेशू हवे जे आपड़े बटेकानू स्टाफिंग तयार करेलू छे ए स्टाफिंग ने कॉन नी अंदर आपड़े एड करी देवानू छे अने किनारी ओपर फरी थी आपड़े पाणी लगावी देवानू छे गारणके पाणी लगावी शू तो एकदम सरल ता थी ये चिपकी जासे तो आरी ते आपड़े पेक करी देवाना छे नॉर्मली जे पंजाबी समोसा होई छे एम नी जेम आपड़े पेक नाथी कर वाना आा समोसा आरी ते फ्लेेट जोई छे जे हाथ थी थोड़ा दबावी दई शू तो आपड़े समोसा तैयार थाए गए चे तो आरी ते आपड़े बाकी ना समोसा बना भी लेवाना छे आपड़ा समोसा ताया छे हवे एक कडाई नी अंदर में तेल गरम करवा माटे मुखेलू छे आपड़े मीडियम फ्लैम पर अच तड़वाना छे कारण के जो मीडियम फ्लैम पर तड़ी शुँ तो ए बाहरत एकडम सरस क्रिस्पी था से अन्य अंदर थी एकडम सरस सौफ्ट रेशे तो आपड़े लोटनी अंदर जे रवो आड करेलो हतो ए एटला माटे रवो आड करेलो तो करनके जारे पन आपड़े मेंदाना रोटनी लोटली वनिया छे त्यारे एकदम वनाती नाथी तो रवाना लिदे एकदम सरल ताती वनाई जाई छे एटला माटे आपड़े रवो समोसा तयार थाई गया छे बाकी ना समोसा पन आपड़े तढ़ी लई शुँ तो समोसा आरी ते एकदम गोल्डन ब्राउन कलना थाई त्या आजुदी आपड़े तढ़वाना छे अने एकदम मीडियम फ्लेम पर तढ़वाना छे तो आपड़ा समोसा तयार छे तो आरे सीप पिकेवी इलागी कमेंट करीने जरूर थी बताओ